हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने जो वीडियो लेकर आई हूँ ये है प्रोसेसिंग ऑफ pulses. ये जो पिछली वीडियो थी हमारी pulses एंड लेग्यूम्स, उसी का आगे का कंटिन्यूएशन है। तो देखिए, प्रोसेसिंग ऑफ pulses की अगर हम बात करें तो प्रोसेसिंग ऑफ pulses में आता है milling और decortication, soaking, germination of sprouting, fermentation, parching and puffing. तो इस वीडियो में बेसिकली हम बात करेंगे milling की एंड soaking की। तो आगे हम वीडियो को देखते हैं। देखिए, सबसे पहले milling और soaking, अ, स-, अ, या प-, सबसे पहले milling और decortication समझने से पहले हमें स्ट्रक्चर ऑफ pulses जो है वो समझना पड़ेगा। ये आप ध्यान रखेंगे क्योंकि आगे यही टर्म्स जो है वो यूज़ होने वाले। जैसे यहाँ पे देखिए, बीन सीड की अगर हम बात करें तो जो भी, अ, pulses या लेग्यूम्स हमें मिलती हैं वो डाइकॉट फॉर्म में मिलती हैं, है ना। तो ये एक बीन का आप बीन सीड का आपको स्ट्रक्चर दिखाया गया है, जिसमें देखिए यहाँ कॉटिलिडॉन की बात की गई है। ये कॉटिलिडॉन होता है, एम्ब्रियो, ये पूरा जो है वो एम्ब्रियो के फॉर्म में होता है। ये जो स्प्लिट हो जाता है उसको हम बोलते हैं कॉटिलिडॉन। तो एक सीड में दो कॉटिलिडॉन होते हैं। ये होता है सीड कोट। फिर देखिए रेडिकल है, ये है हाइपोकॉटाइल और ये है इपिकॉटाइल। देखिए ये जो है ये, ये स्ट्रक्चर में आप देख सकते हैं, इसको बोलते हैं हाइलम हम, जो बिल्कुल कॉर्नर पे होता है, जो जनरली अटैच होता है, जहाँ से ब्रेक करते हैं हम पौ-, अ, इसको सीड को। फिर बाकी तो आप टेस्टा देख रहे हैं कॉटिलिडॉन, बाकी चीज़ें आपको दिख ही रही हैं। तो ये थोड़ा सा याद रखिएगा कि कॉटिलिडॉन, सीड कोट, हाइलम, ये सब टर्म्स आगे आने वाले हैं। नेक्स्ट जो हम बात करेंगे वो है, देखिए जैसे होल सीड होता है, इसकी हम क्लीनिंग करते हैं, क्लीनिंग के बाद हम इसकी टेम्परिंग करते हैं और फिर हम सीड कोट को रिमूव करते हैं। कोई भी आप जो भी, अम, ग्रेन कंज्यूम करते हैं या जो भी pulses कंज्यूम करते हैं तो जनरली हम क्या करते हैं, उसका सीड कोट जो है वो हटा के ही कंज्यूम करते हैं। इस प्रोसेस को हम बोलते हैं डीहलिंग या decortication बोलते हैं। देखिए decorticated whole seed, whole seeds जो होती हैं। फिर देखिए इसी की हम स्प्लिटिंग करा के स्प्लिट सीड्स बनाते हैं, जैसे दाल के फॉर्म में जो आपको मिलता है, अरहर की दाल जैसे आप देखते हैं। तो हम क्या करते हैं, ऊपर की जो कवरिंग होती है उसको हटा देते हैं, इसी को क्या बोलते हैं, डिकॉर्टिकेटेड सीड बोलते हैं। और फिर जब हम उसकी स्प्लिटिंग यानी उसको हम दो में तोड़ देते हैं तो फिर उसी को हम क्या बोलते हैं, स्प्लिट सीड्स, या फिर वो दाल के फॉर्म में आ जाती है, जो कि हम जनरली कुक करके खाते हैं। नेक्स्ट देखिए हम बात कर रहे हैं milling और decortication की। लेग्यूम्स जो होती हैं वो generally mill to remove the outer husk by wet और ड्राई प्रोसेस। तो हम जनरली milling में क्या करते हैं या decortication में क्या करते हैं, जो आउटर हस्क है, जो ऊपर की कवरिंग है, उसको हम क्या करते हैं, हटाते हैं। ये दो मेथड से हो सकता है, ड्राई मेथड से या वेट मेथड से। ड्राई मेथड से जब हम करते हैं milling तो जो हमें, मिल, जो हमें ग्रेन ऑप्टेन होता है या जो दाल हमें मिलती है वो हेमी स्फेरिकल शेप में होती है, सॉफ्टन होती है, soften rapidly on cooking and give good flavour. तो जनरली कैसा होगा कि हेमी स्फेरिकल शेप में होगी और जब हम कुक करेंगे तो जल्दी ये सॉफ्ट हो जाएगी और साथ ही साथ अच्छा फ्लेवर यानी गुड फ्लेवर भी हमें देगी। जबकि जो वेट मेथड से जो दाल दालों की milling होती है वो यूजुअली फ्लैट होती हैं। ड्राई मेथड से हेमिस्फेरिकल होती हैं, जबकि वेट मेथड से क्या होंगी, फ्लैट होंगी। और has a small small dispersion in the centre due to shrinkage and soften slowly during cooking, है ना। तो कुकिंग के दौरान ये क्या होती है, सॉफ्ट जो होती है वो धीरे धीरे सॉफ्ट होती है, जबकि वेट मेथड ड्राई मेथड के थ्रू जो milling होती है जिन दाल की, वो कुकिंग के दौरान रैपिडली जो होती है सॉफ्ट हो जाती हैं। फिर देखिए लेग्यूम्स को हम कंज्यूम करते हैं एज अ होल और डीहस्क वन। तो हम क्या करते हैं, लेग्यूम्स को हम समूचे भी खाते हैं, कभी-कभी छिलके के साथ भी प्रोसेसिंग करके, या हम डीहस्क करके यानी छिलके को हटा के भी खाते हैं। तो जनरली milling में देखिए करते क्या है, pulses को हम प्री pulses का प्री ट्रीटमेंट देते हैं विद एडिबल ऑयल, जिसमें जनरली हम वन परसेंट लिनसीड ऑयल का यूज़ करते हैं। Grain are then sun dried for two to three days, यानी उसको सबसे पहले हम प्री ट्रीटमेंट दे देंगे, जो लिनसीड ऑयल है उस उसमें हम उससे कोट कर देंगे। उसके बाद हम ग्रेन का सन ड्राई करा देंगे, यानी सूरज की रोशनी में उसको सुखा लेंगे दो से तीन दिन तक। अब होगा क्या कि जो ऑयल होगा वो appear to penetrate through the husk to the cotyledon. अब जो ऑयल, जो लिनसीड ऑयल हमने यूज़ किया था वो हस्क से होता हुआ कहाँ चला गया, कॉटिलिडॉन में पेनिट्रेट हो गया, यानी अंदर पहुँच गया, हस्क आउटर कवरिंग से होता हुआ कॉटिलिडॉन तक पे अंदर तक वो पेनिट्रेट कर गया। तो कॉटिलिडॉन और आपको याद होगा हमने स्ट्रक्चर में बात की थी। अब इससे क्या होगा, release its binding under the mild heat. अब हम इसको अगर थोड़ा सा हीट करते हैं तो क्या होता है कि जो आउटर कवरिंग है उसकी जो बाइंडिंग है वो रिलीज़ हो जाती है और जो हस्क है वो लूज़ होके निकल जाता है। नेक्स्ट देखिए हम बात करें अगर एडवांटेजेस की, milling या decortication के एडवांटेजेस क्या हैं, तो प्रोटीन की डाइजेस्टिबिलिटी इंप्रूव हो जाती है। नेट प्रोटीन यूटिलाइजेशन जो दाल का है वो higher than those of whole seed है ना। तो हम देखते हैं कि जब हम milling कर देते हैं यानी हस्क रिमूव कर देते हैं तो क्या होता है, नेट प्रोटीन यूटिलाइजेशन जो है वो भी ज़्यादा होता है, है ना। Removal of hull facilitates a reduction of fibre. देखिए कुछ ऐसे फाइबर जैसे कि सेल्यूलोज वगैरह है वो आ, क्या होगा कि हमारी बॉडी में डाइजेस्ट नहीं होते या हमारी बॉडी में बहुत हार्श फाइबर का रोल नहीं होता है। तो जब भी हम हल को रिमूव कर देते हैं या हस्क को रिमूव कर देते हैं तो ये फाइबर की भी रिडक्शन में फैसिलिटेट करता है। न्यूट्रिएंट्स जो की अवेलेबिलिटी बढ़ जाती है, क्योंकि क्या होता है कि जितने भी एंटी न्यूट्रिशनल सब्सटेंस है वो सीड कोट पे ही पाए जाते हैं या जो बेसिकली जो हस्क होता है उसी पे पाए जाते हैं, तो हस्क हम रिमूव कर देते हैं। सीड कोट जो है वो अकाउंट करता है for eighty to ninety percent of the total seed polyphenols.
फिर देखिए dehusking remove this anti nutritional factors, ये पहले ही बता दिया आपको। This improves appearance, texture, cooking quality and palatability. और, और क्या एडवांटेज है कि हम अगर milling करके डिहस्किंग कर देते हैं तो क्या फ़ायदा होता है, इससे अपीयरेंस, टेक्सचर, कुकिंग क्वालिटी और पैलेटेबिलिटी भी इम्प्रूव हो जाती है। साथ ही साथ कीपिंग क्वालिटी जो है वो भी बढ़ती है। डिसएडवांटेज क्या है कि डिसहस्किंग करने से जर्म भी रिमूव हो जाता है स्किन के साथ। इसका रिजल्ट क्या होता है कि थायमिन का लॉस होता है। नेक्स्ट देखिए हम बात करते हैं soaking की। तो देखिए बहुत से pulses जो होते हैं particularly whole gram which have hard outer covering need soaking prior to cooking. Generally हम soaking, soaking का मतलब होता है भिगाना। तो हम क्या करते हैं कि कोई भी pulses, जैसे हम लेग्यूम्स और pulses की ही बात कर रहे हैं, तो जिनकी आउटर कवरिंग बहुत ही हार्ड होती है उनको हम क्या करते हैं, सोक करके भिगा के रखते हैं। तो ड्यूरिंग soaking क्या होगा, water enters through the hilum और scar where the beans is attach to pod. देखिए इसलिए मैंने कहा था स्ट्रक्चर याद रखिएगा। soaking के दौरान क्या होगा कि जो वाटर है वो इंटर करता है हाइलम से होता हुआ सीड में या ग्रेन में, और बी जनरली हाइलम जो होता है वो अटैच्ड होता है यहीं से, जो सीड होता है वो पॉट से। देखिए from there it steeped around the peripheral of the beans and causes the seed coat to wrinkle. अब यहीं से क्या होता है कि जो वाटर है वो क्या करेगा, एंटर होना शुरू होगा। तो स्टार्टिंग में हम ऐसा देखते हैं कि जो सीड कोट है वो रिंकल यानी सीड कोट पे झुर्रियाँ पड़ जाती है। अगर आपने राजमा भिगाया हो तो याद करिए इनिशियली क्या होता है कि जब वो प्रॉपर फूला नहीं होता है, प्रॉपर जब स्वेलिंग नहीं होती है, प्रॉपर soaking नहीं होती है उसकी, तो हम देखते हैं कि उसकी जो आउटर कवरिंग है उस पर रिंकल पड़ जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जो वाटर है वो हाइलम से होता हुआ जा रहा है। तो देखिए it steeped around the periphery of the beans and the causes the seed coat is wrinkle, है ना। तो जैसे जब तक ऊपर आउटर लेयरिंग पे uh, अगर इंटर हो रहा है वाटर जो है, तब क्या होंगे, रिंकल्स पड़ेंगे। उसके बाद देखिए these wrinkles are eliminated when the cotyledon swell and fill the seed coat. और जैसे जैसे पूरा पेनिट्रेशन हो जाएगा पानी का, यानी पानी पूरा अंदर तक पहुँच जाएगा, कॉटिलिडॉन में पहुँच जाएगा, तो क्या होगा कि ये जो रिंकल्स हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। जो झुर्रियाँ दिख रही होती हैं राजमा में वो ख़त्म हो जाती हैं, प्रॉपरली राजमा या और भी जो भी बीन्स हैं वो स्वेल कर जाती हैं। अब देखिए होल pulses जो होती हैं वो सोक्ड होती हैं इन कोल्ड वाटर में ओवरनाइट और in warm water sixty to eighty degree Celsius पे चार से पाँच घंटे के लिए। ठीक है, तो अगर हम ओवरनाइट भी सोक कर सकते हैं अगर आप ठंडे पानी में कर रहे हैं तो, और अगर हम गर्म पानी में कर रहे हैं तो चार से पाँच घंटा soaking करनी चाहिए। ग्रीन ग्राम जो है वो lentils, green gram lentils and cowpea cooked satisfactory without prior cooking, cooking है ना। तो ये हम देख रहे हैं, या, या without prior soaking, sorry cooking नहीं, soaking होगा। तो हम देख रहे हैं कुछ ऐसी दालें हैं या pulses हैं, जैसे कि ग्रीन ग्राम है, मूंग की दाल है, मसूर की दाल है और काउपी है, इनको हम बिना सोकिंग के भी कुक कर सकते हैं क्योंकि इनकी जो आउटर कवरिंग है वो बहुत ही हार्डली अटैच नहीं होती है। फिर देखिए soaking makes the pulses tender and hasten the process. Soaking करने से क्या होता है कि जो pulses है वो टेंडर हो जाती हैं, सॉफ्ट हो जाती हैं और आगे की प्रोसेस जो है वो ईजी हो जाती है। It also reduced phytic acid and oligosaccharides. इसके अलावा अगर हम सोकिंग करते हैं तो फाइटिक एसिड भी रिड्यूस होता है और साथ ही साथ ओलिगोसेकेराइड, जिसकी हमने पिछले वीडियो में बहुत ही ब्रीफली, बहुत ही अच्छे से समझा है ओलिगोसेकेराइड का क्या रोल होता है pulses में। तो इसको भी क्या करता है, इसका अमाउंट भी क्या करता है, रिड्यूस करता है। It by rehydration moisture content increase from ten percent to sixty to seventy percent. और क्या होता है, क्योंकि हम पानी में भिगा रहे हैं उसको तो रिहाइड्रेशन हो रहा है और जनरली मॉइस्चर कंटेंट कितना बढ़ जाता है, टेन से लेके सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट तक मॉइस्चर कंटेंट जो है वो बढ़ता है। नेक्स्ट देखिए, अगर हम हार्ड वाटर की बात करें, हार्ड वाटर का जनरली हार्ड वाटर का मतलब होता है बेसिकली हम देख रहे हैं कैल्शियम एंड मैग्नीशियम के कार्बोनेट, बाइकार्बोनेट या सल्फेट्स। हार्ड वाटर भी आपने सॉफ्ट वाटर और हार्ड वाटर वाटर के बारे में सुना होगा। जनरली हार्ड वाटर में अगर मैं बात करूँ तो हार्ड वाटर में क्या होता है, कपड़े वपड़े नहीं धोने को कहते हैं क्योंकि क्या होता है, झाग नहीं बनता है। तो बेसिकली एक साइंटिफिक लैंग्वेज में हम ये समझें कि हार्ड वाटर में क्या होता है कि कैल्शियम और मैग्नीशियम के कार्बोनेट, बाइकार्बोनेट और सल्फेट जो होते हैं वो ज़्यादा होते हैं। तो क्या होते हैं, अगर हम हार्ड वाटर में कुक करेंगे दालों को तो क्या होगा, outer surface of the beans more resistance to water penetration during cooking. तो कुकिंग के अगर आपने कुकिंग दालों की या लेग्यूम्स की हार्ड वाटर में की है तो कभी भी दाल कुक नहीं होगी, है ना, क्योंकि जो आउटर कोटिंग होगी वो रेजिस्टेंट हो जाएगी हार्ड वाटर में जो सॉल्ट्स पाए जा रहे हैं उसके। तो अब क्या होगा कि जो पानी है वो अंदर नहीं जा पाएगा। Soaking in salt solution is preferred to loosen the seed coat and enhance water absorption. अब अगर आप सॉल्ट वाटर में सोकिंग करें यानी नमक के पानी में करें तो ये क्या करेगा, फेवर करता है वाटर के एब्जॉर्प्शन को और जल्दी ही क्या हो जाएगा, सीड कोट हट जाएगा और वाटर का एब्जॉर्प्शन को इन्हेंस करता है salt. Addition of soda to water reduce the cooking time significantly by about one third. अगर आप सोडा ऐड कर दें तो कुकिंग टाइम रिड्यूस हो जाता है, कितना, वन थर्ड कुकिंग टाइम हम रिड्यूस कर सकते हैं। This saving in cooking time in compensation for the amount of thiamine lost as a result of the alkaline environment, है ना। तो हम देखते हैं इससे कुकिंग टाइम भी डिक्रीज हो रहा है और क्या होता है कि जो लॉस्ट ऑफ थायमिन है यानी थायमिन का जो लॉस हो रहा है वो अल्कलाइन इन्वायरमेंट में हो रहा है।
नेक्स्ट देखिए, the process is greatly enhanced in the presence of broken seeds और स्प्लिट सीड कोटेड। अब देखिए जो प्रोसेस है वो ग्रेटली इन्हेंस हो जाता है in the presence of broken seed और स्प्लिट सीड कोटेड। मतलब अगर थोड़ा, अ, स्प्लिट है, अ, तो सोकिंग की प्रोसेस क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। अगर थोड़ा टूटा हुआ है, ब्रोकन सीड्स हैं या फिर स्प्लिट सीड्स कोट्स हैं, तो फिर क्या होगा, ये ब्रोकन, जो सोकिंग की प्रोसेस है वो इन्हेंस हो जाती है, यानी बढ़ जाती है। तो इस तरीके से हमने देखा है यहाँ पर, अ, प्रोसेसिंग ऑफ pulses में हमने बात की है आज milling की या decortication की और soaking की। अब नेक्स्ट हमें जो बात करनी है वो मैं अगली वीडियो में, नेक्स्ट मैं जर्मिनेशन या स्प्राउटिंग की बात करूँगी, तो वो मैं अगली वीडियो में आपको बताऊँगी। गाइज आपको वीडियो कैसी लगी है, अच्छी लगी है तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.